जॉइन आर टेलीग्राम चैनल फॉर फ्री बिनिंग टीम्स, फ्री गिवबेज, एक्साइटिंग ओफर्स और लास्ट मोमेंट अपडेट्स, टेलीग्राम चैनल जॉइनिंग लिंक इस दिस्क्रिप्शन बॉक्स जो पुराने वाले वीडियो, खेर, आज दोस्तों हम ये वाला मेच कवर तो कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, और आज के इस मेच में हम प्रोफिट भी निकालेंगे, उसकी भी आप चिंता मत करो, उसकी भी आप टेंसर मत लो, लेकिन मेरे को एक बात बताओ, एक मेच का प प्रोफिट कंटीनू रखना है, तो आपको हम से जूड़ना पड़ेगा, अगर आप दोस्तों हमारी चैनल पर नहीं हो, और अभी तक आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो, यार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, साथे साथ बेल आइकन को जरूर ज़या हो, तो आपड़ेको सब्सक्राइब जरूर कर लेना हो, दोस्तो बात करते हैं देखें इस वीडियो के बारे में, इस वीडियो में हम इस में keeper से इलेटेड प्च रिपॉर्ट की बात करेंगे, team news की बात करेंगे, match facts देखेंगे, head to head record देखेंगे, playing 11 के भी सारे record द नहीं हुआ है और जब तक टोस्ट नहीं हो जाता जब तक में स्टार्ट नहीं हो जाता तब तक अपने पास नई नई अपडेट टीम की तरफ से आती रहती हैं मेज की तरफ से आती रहती हैं अब जो भी अपडेट हाएंगी जो भी अपडेट होंगे अपनी टीम में वो सार दो लाग दस हजार से भी ज़्यादा लोग हम से जुड़े हैं और डेली हमारी टीम्स का फ्री में फाइदा उठा के अच्छा खासा बेनेफिट अच्छा खासा प्रोफिट कमा रहे हैं गीवावेज और ओफर्स का भी रेगुलर बेसिस पर याँ पर लोग फाइदा उठा रहे हैं अगर आप दोस्तों अभी तक हमारे टेलिग्राम चनल से नहीं जुड़े हो तो आपका यार बहुत ज़्यादा जरूरी है क्योंकि फाइनल अपडेट आपको वहीं पर प्रोवाइड कर पाई जाती है इसलिए आपको description वाली लिंक से comment box वाली लिंक से हमारे टेलिग्राम चनल को जरूर से join कर लेना है बात करते हैं दोस्तों देखो हम इस match के venue के बारे में तो यार ये वाला जो match है ये खिला जाएगा दुबाई international cricket stadium है दोस्तों सबसे पहले तो यार मैं आपको बता दूँ देखो मेरी आवाज अगर थोड़ी आपको भारी भारी आ रही हो इसका मतलब है देखो मेरा अभी गला बेठा हुआ है आपको बता है मैं इसलिए दो तीन दिन में टोटल मिला के लगबग 6-7 कंठे सोया हूँ दिन के मैकसिमम एक से देट कंठे मैकसिमम इतना ही सोया हूँ दो कंठे मान लो क्योंकि इदे को ट्रेवल का काम भी कंप्लेट किया है फिर आपको लोगों के लिए रेगुलर वीडियो भी अप्रोड किये रेगुलर टीम भी कर भाई तो कहां टाइम मिलेगा भाई सुनेगा इसलिए थकान हो गई तवियत खराब होई चलो इसलिए बोलों आवाज को थोड़ा अगी नोर करना थोड़ी भारी आ रही होगी खेर इसमें ये वाला जो वेन्व है न दुबाई इंटरनेशनल वाला ये केस सा है इसके ब बोलिंग होगी न वो मुस्किल हो जाएगी इसलिए टोस्ट इपता ही सबसे पहले बोलिंग कर लोगी ज्यादा सही रहेगा ये तो हो गई एक एक चीज़ दूसरी बात अगर मैं बात करूँ इसमेज की तो अगर 140 भी कोई टीम बना देती है तो उसके पात जीदने के अच वर्ड कप के सीजन की तो यार तीन मेच ओल्डेडी जो है इस पर्टिकुलर मेदान में खेले जा चुके है और तीनों मेच पहले बोलिंग करने वाली टीम ने जीता है तीनों मेच चेस करने वाली टीम ने जीता है वो ही में बोल रहा हूँ न सेकेंड इनिंग में दिरों में ही माल दो इतना कम सोके आप लोगों के लिए वीडियो चूरा बनाई अगर आप लोग support नहीं आपको ये support ही motivate करता है तो ये support continue रहना चीए वीडियो को like जरूर कर देना इस वीडियो पर आपके लिए like target है 10000लाइक्स का जो कि आप complete कर सकते हो sheriff कहा थायम है एक-एक मेज ओड़ेडी खेल लिया है और एक-एक मेज जीत पिया है मतलब कि जो भी ये मेज खेले हैं इस सीजन में दोनों ने चाहिए ऐसा हो गया मतलब कि सेमी फाइनल के लिए उनका जो चांस है क्वालिफाई करने का वो काफी ज्यादा इंक्रीज हो जाता है तो दोनों तो ऑस्रेलिया ने पहला मेज खेला था साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट जिसमें ऑस्रेलिया ने जीता था लेकिन थोड़ी सी कठीना ही हुई थी ऑस्रेलिया को जीतना में देखो मैं आपको सही बात बताऊं क्योंकि एक टोप ओडर जो डेविड वोर्नर थे और एरन फि जिसमें बांगलादेश ने बेटिंग करते वे काफी गजब का स्कोर पोस्ट किया था लेकिन स्रीलंका ने जो स्कोर है उसको चेस कर दिया था कोई दिक्कत नहीं आई थी आराम से चेस हो गया था एक दो प्लेयर की खास महरबानी हुई थी स्रीलंका के उपर उनके बारे म की चेसी मेल की स्रीज हुई थी और तीनों में जो है ओस्रेलिया जीती थी ओस्रीलिया थी तो देखो यहां पर एक चीज तो मैं आपको बता दूं कि और और ऊस्रेलिया के बाहर छेल्ग है लेकिन उचनी च्याधा निहीं है उम ग्रयांड पर हरको होता है और जो एम उस्टेलिया और एट टाइम स्रीलंका जीती है इसलिए मैं बोल रहा हूँ 50-50 है इस में हाला कि जीतने के तांसे थोड़े से उस्टेलिया की जाते हैं 60% मानो लेकिन 40% स्रीलंका के भी है जीतने के अच्छा दोस्तो इस वीडियो में आपको जितने भी इंफोमेशन बता करने में साथ ही साथ में आपको बता दूँ कि जब आप वहां पर अपना फर्स्ट टाइम डिपोजिट करोगे तो आपको मिलेगा 20% एक्ष्टा केश जिसका भी आप यूज कर सकते हो ओफकोर्स डिप्रेंट डिप्रेंट कोंटेस्ट जोई करने में आपके साथ वहां पर आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और कोमेंड वोक्स में मिल जाएगी बात करें दोस्तों अगर हम टीम न्यूज के बारे में सबसे पहली जो टीम न्यूज है उसमें मैं आपको बता दूँ देखो पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था जब मैंने स्रिलंका का काफी बढ़िया बोलर हैं तो इनको इस मेच में खेलाया जा सकता है खास करकि तब जब इनके जो अपोनेंट है ओस्टेलिया वो काफी ज्यादा स्टोंग इस टाइम पर ठीक है तो थिक्षाना को खेलाया जा सकता है और अगर यह खेलते हैं तो most probably बिनूरा फरनांडो जो है अपने बोलिंग के दिए और पूरे चार ओर की दे और विकेट भी निकाल लेते ठीक है अब बात ही है कि ग्लेन मैक्सवेल को क्या इस मेच में बोलिंग दी जाएक कि नहीं दी जाएक कि क्योंकि और देखो और पांचवे के रूप में इनके पास मारकेश टोईनिस है इ लेकिन बात यह है कि इस मेच मेजिन बैते में पोलिंग करवा सकते है क्योंकि श्रीलक का स्वायेक मेरे बैट के तेम के ऑपर लेते हैं गिव अवै की देखो हर वीडियो मैं अपने गिव एवन रहता गीवए की दीकशत meanably और इस वीडियो में और इस वीडियो मेरी यह जिलंगे। लेकिश gullywood थपने इस वीडियो को सपटा लाइक किया होगा, और कोंट किया होगा और वीडियो को सब से लुह देखा होगा ठीक है अब जो दूसरा giveaway है वो जो है उसमें मैं आपसे तीन स्वाल पूछूँगा तीनों स्वाल आपसे इसी में एच्छे से रिलेटेड होंगे और तीनों स्वाल आसान होंगे ठीक है इन्हीं तीनों स्वालों का जवाब आपको नीचे कोमेंट सेक्षन में देना है लेकिन अपने giveaway जीतने के जो दो सिंपल रूल है वो आपको फोलो करने है पहला आप हमारे चैनल के सब्सक्राइबर होना सबसे ज्यादा जरूरी हो क्योंकि सब्सक्राइबर होगे न तभी आपको giveaway जीतने के बाद फोयों पेटियाम या गूगल सवाल नमबर वन है तीन सवालों से पहला सवाल है वो मैं आपसे अभी बूच रहा हूँ और सिंपल सवाल है आपको बताना है कि इस में टोटल विकिट कितने किरेंगे ठीक है और बचेवी दोस्वाल आपको आगे इस वीडियो में मिल जाएंगे बात करते हैं दोस्तों हम कुछ प्लेइर अब कुछ प्लार के बारे में उसमेंसमें सबसे उपर बेटमे ना उसका नाम है डेविड वोर्णर का ईस्री लंका की टीम के एगेंस्ट काफी बहतरीन रिकोर्डर बेटिंग करने वे टेवर इंटनेशमें में मैं आपको explaining मेंस्शधर नेंच्डेवीड मेच के लिए हैं आज तक और 12 मेच में इन्होंने टोटल बराए हैं 447 जो की काफी ज्यादा बहतरीन पारिया है इनकी अगर मैं बेटिंग एवरेज की बात करूँ स्रिलंका के गेंश तो भूर हो रहता है 55.9 रूंस पर मेच का जो की भाई काफी ज्यादा खतरनाग है इनकी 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 टरीके से काफी पसंदीदा तीम है स्रीलंका तो डेविट वोनर आपकी टीम के लिए काफी अच्छे भी रह सकते हैं ठीक है नमबर दो पर अगर मैं बात करूँ तो उनका नाम है ग्लेन मेक्सवेल और इनका रिकोर्ड काफी ज्यादा खतरना का बेटिंग करत बेटिंग की है स्रीलंका के अब देखो ध्यान से इन 4 में से ये दो बार तो रहे हैं नोट आउट ठीक है और जो बचेवे दो में बचेवे टोटल चार में इन्होंने टोटल बनाए है 281 रन चार में 281 रन बनाना किसे कहते हैं इनकी जो एवरेज है ये दो नोट आउट निकालना आता है न क्रिकेट में कैसे निकालते हैं ये दो नोट आउट अठागे 140.5 का इनका बेटिंग एवरेज रहता है परमेज स्री लंकान टीम के अगेंश्ट और इनकी जो स्टाइक रेटर स्री लंका की टीम के अगेंश्ट वो रहती है 225 रंस की अब ये टीट्व के समतिंग का है 140 का इवरेज कोई ही नहीं रखता यार भाई कजब है इसका रिकोर्टी का नबर तीन पर आजाते हैं अगर मैं बात पूर तो उनका नाम है एरन फिंच जो की है ऑस्टेलिया की टीम के कप्तान जो भी फिलाल में उतनी कजब की फॉम में नहीं चल रहे है औ की 270 और इनका जो बेटिंग एवरेज है वो रहता है 27.1 के समतिंग का और इनका जो श्टाइक रहती है वो काफी सही रहती है जो की है 148 की थी है और लास्ट में एक यार बेट्समेन और बताऊं किया मतलब उसका रिकोर्ट को ज्यादा ऐसा बताने लाइक नहीं है खास नह है जिनका नाम है कुशल पेरेरा अगर मैं इनका रिकोर्ड बताऊं तो यार इन्हों ने खेले हैं 7 में इन्हों ने बनाया है टोटल 174 और इनके बेटिंग एवरेज ऑस्टेलिया की टीम के गेंश 24.9 के समतिंग का इनका जो श्ट्राइक रेट है ऑस्टेलिया की टीम के गेंश हो रहता है 122 के समतिंग का जो की काफी कम है ठीक है तो मतलब उतना खास रिकोर्ड नहीं है लेकिन स्री लंका की टीम के साथ यही बेश रिकोर्ड है और दोस्तों अभी हम बात करेंगे बोलर्स के लेकिन यह अभी तक भी आपने भाई के वीडियो को लाइक नहीं क था ख़़ दो विकेट साथ साथ इनकी एकोनुम रेट भाई T20 इंटरनेशनल में गजब की है यह एकोनुम रेट टीट इंटरनेशनल में मैं आपको बता दू अगर एकोनुम रेट जाती है लगबग 8 के समतिंग तो वो भी ठीक मानी जाती है तो यह तो भाई काफी बहतर अगर मैं बात प्रूब कमेंज की तो यार पेट कमेंज ने भी टोटल 6 मेंज खेलें बस एक विकेट इनों ने कम लिया याने की टोटल 8 विकेट लिया है इनकी एकॉनम रेट इनसे थोड़ी सी सही रहती है मतलब ज्यादा रहती है 7.09 की और ये भी काफी बैतरी नहीं ठीक ह सथ फिलाब हम दोस्तों बात करते हैं इनी 22 प्लेट के सारे रिकॉर्ड के बारे में अगर हम प्लेइंग वंपर दिख वाएं थे सारे रिकॉर्ड के सारी टेक है यादा बात हम हिहां पर नहीं करेंगे डेविड बोनर एरं फिंस दोनों काफी बनाये थे बेटिंग के साथ और बोलिंग में जैसा कि मिन आप गोदाया था कि मिचमार्ज को नहीं मिली थी श्टीव स्मित ने 35 रनों की शांदार पारी खेली थी और आगे भी खेलते लेकिन एक काफी गजब का केच इन का लिया गया था श्टीव स्मित एसे केच जो है दे सकते हैं लेकिन जैसा कि मिन आपको उताया पिसले में बोलिंग नहीं मिली थी और बेटिंग के साथ 24 नोट आउट की गजब की पारी खेलके अपनी टीम को जिता के लेके गए थे दोस्तों बात करूँ वेड की तो वेड ने भी इनका साथ निपाय था 15 नोट आउट की पा एकोनो में रेट भी 7 के डाउन के रहती है और इनका भी जो है रिकोर्ड मैंने आपको बता दिया ठीक है एजल वूड ने भी पिसले मेच में आर काफी गजब की बोलिंग की थी CSK के साथ इनकी जो बोलिंग है वो काफी सही हो चुकी है और काफी गजब की जो है बोलिंग इन मेदानों में इनको करनी आ गई है 17 मेच में 21 की टोगा रोल है और पिसले मेच में दो विकेट अपनी टीम के नाम किये थे सबुआ है कतीसेरे सवाल आपको वीडियो में मिल जाएगा अभी बात करते हैं स्री लंका की टीम के बारे भार में 15 में बात कुर आपको निसांका नियों डेशना था इन वीकेट molecule के सीफ handsome पाइलह कि अपकंवल धेकrint फे año पर दाउन पर आ जाएंगे बेटिंग करने हैं और 6 मेज खेला है 155 रन है 31 का अवरेज है फर्णांडो के एकर में बात को तो फिलाल मैं अच्छी फॉम में नहीं चलने हैं पिछले मेज में मात्र जीरो रन याने की कुछ भी नहीं बनाए था और इनका जो T20 इंटरनेशनल म और अजा थे हैं भानू का राजय बक्षा जिन्होंने भी काफी कचप की पारी खेली ती 53 रनों की पारी अपने टीम के लिए खेली थी और अपने टीम को जिताले में पाद कर सकते हैं अगर जरूरत पड़ी अपनी टीम को और जब पैटिंग में में ब의 superior Nothing यादरन पो scholar ब में 34 विकेट हैं लाहिरु कुमारा 13 में 20 विकेट पिसले में एक विकेट भी मिला लेकिन पिसले में आपको पता हुगा कि लितना अदाज से इनकी थोड़ी से फाइट भी हो गई थी उसके विज़ा से इनको जो है फाइन लगी थी साइद इनकी जो में फीस होती है उनका 25% ICC को पे करना पड़ता है इस फाइन और महिश ठिक शाना मेरे को लगता है इस में खेल सकते हैं पिसले में नहीं खेलेता है क्योंकि एक बेक पेन की वज़े से बाकी इन्होंने 2020 इंटरनेशनल में 8 में जिनमें 3 विकेट है अच्छा रिकोड ठिक शाना भी होल्ड करते हैं दोस्तो ये जितने भी प्लेयर एनलाइसिस मैंने आपको बताई है प्लेयर रिकोड आपको बताए है ये आपके बहुत खाम आएंगे इनको अगर आप स्क्रिंशोट वगिरा लेना चाहो ले सकते हो या फिर अभी वापस देखना चाहो वीडियो में पीछे जाके देख सक जो आपको अपनी स्मोलिक और क्रेंडिक दोनों में हैप करेंगे लेकिन जैसा कि मैं आपको हमेशा बोलता हूं कि यार अभी तक इस मेज का देखो टोस्त नहीं हुआ है और ये वाला मेज स्टार्ट नहीं हो जाता तब तक अपने पास टीम की तरफ से नई-णई अपडे पर जिसके जो फ्री जोइनिंग लिंक है वो मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और कॉमेंट बॉक्स में दे रखी है अपने साथ दोस्तों अल्रेडी यहां पर टूलेग 14,000 से भी ज्यादा लोग हमसे जुड़े हैं और डेली हमारी टिम्स का फ्री में फायदा उठा के अच्छी खासी विनिंग कर रहा है अगर आपको भी दोस्तों ऐसे ही फ्री का फायदा उठाना है रेगुलर बेसिस पर विनिंग करनी है गिववेज और ओफर्स का भी फायदा उठाना है तो देखो आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है टेलिग्राम चेनल जोइन क अब देखो यार चाहिए कुछ भी हो जाए अपनी स्मोल लिकिटी में तो हम कुशल पेरेरा को ही रखेंगे चाहिए ग्लेन मेक्स्वेल की अगेंस्ट इनका रिगोर्ट खराव है लेकिन पूरी ओस्टेलिया की टीम की अगेंस्ट डीसेंट रिकोर्डर मैंने आप वो बत वाइस कैप्टन के लिए आपके लिए रिस्की चोईस हो जाता है लेकिन हो जाता है डेविड वोन न ठीक है चाहिए इरन फिन्स इनको मैं अपनी टीम में इस बार के लिए नहीं उठा रहा रहा रीजन आपको आगे वीडियो में पता लग जाएगा उसके नीचे दोस्तो पोडर में बेटिंग करते विए देखो इनकी बेटिंग आना तो पकिये साथ ही साथ अच्छे फोर्म में अच्छे कोइंस के साथ है ठीक है उसके अलावा अविश्का फर्नांडू का रिकोर्ड अच्छा निया नहीं रखेंगे श्टीव स्मित को मैं अपनी टीम में साइट बोलिंगा जो पेट कमिंस है मिचल स्टाक है जो सेजल वुड़ा एडम जबपा है उनके सब का सामना पतुम निसांका कर पाएंगे ठीक है अगर आप रखना चाहूं रख सकते हूं मैं भी हो सकता देखो टोस के बास जो अपनी टीम बनेगी ना उसमें हो सकता मैं पतुम निसांका को अपनी टीम में रखूं लेकिन वह मैं बोल रहा हूं वह अपडेट आएंगे ना जो अपने पास मेज की तरफ चे उनके बेसिस पर होगा और वह सारी अपडेट आपको टेलिकाम चैनल पर में प्रोवाइट करवा दूँगा पहले आता है ओल्डाउं सेक्षन में तो मिच मार्स जो की नंबर तीन पर बेटिंग करेंगे जरूर रखूंगा एक आते ओवर बोलिंग भी कर सकते हैं ठीक वाने डू होस्रंगा को भी जरूर रखूंगा गलेन मैक्श्वेल को भी जरूर रखूंगा उसके नीचे आपके पास दसुन शराका को उ आपके और चमीका करोणा रतने का ऊपसन एक ठीक ऊपसन में बोलिंग करेंगे और बेटिंग के आने के अच्छे और मेरको लगता है और शेलिया इतने विकेट इनके ले लेगी कि चमीका करूना रचने की बेटिंग आ जाए तो चमीका को यार अगर आप अपनी टीब में रखना चाहू रख सकते हो एक ट्रंप कार्ड की तरह आपके लिए काम कर सकते हैं मारका स्टोनीस नंबर 6 पर बेटिंगर ने आएंगे रखना चाहू रख सकते हो मैं किसी को नहीं रखना मैं रखूंगा भाई एक्ट्रा बोलर्स को अपनी टीम में क्योंकि वो मेरे लिए च्यादा इंपोरेंट है मैं अपनी टीम में दोस्तों मिचल स्टार्क को अपनी टी जर्वूर्ट के साथ जो भी आपको अच्छा लगे क्योंकि दोनों ही काफी बहतरीन बोलर हैं जिनके साथ भी आप जाना चाहू जा सकते हूं फिलाल के लिए जैसे मानलों जो से जर्वूर्ट उठा लिया और जैसा कि मैं आपको बता है अपडेट के विचसे पर टीम में तो उसके बाद मैं पेट कमेंस को भी उठा सकता हूं उसकी इंफोर्मेशन में आपको अपने टेलेग्राम चैनल पर प्रोवाइट करवा दूँगा अगर महीश ठिक्षाना खेलते हैं तो मोस्ट प्रोबेबली में महीश ठिक्षाना को भी अपने टीम में कही न कहीं जग कर सकते हूं ठीक है यह डिफ्रेंट कॉमिनेशन आपके बन जाते हैं उन सब के बारे में इंफोर्मेशन आपको टेलेग्राम चैनल पर टोस के टाइम पर प्रोवाइट करवा दी जाएगी अच्छा दोस्तों बात करें यार अगर हम अपने गीवववे के तीसरी और आकरी करते हैं दोस्तों इन्हीं में अगर हम केप्टन और वाइस केप्टन की तो यार आपके लिए देखो ग्रेल मेक्सवेल एक ठीक चुछ साथ के लिए मिच मार्स भी ठीक ठाक चुछ साह उसके अलावा रिस्क की चुछ साह डेविड वोनर अगर बनाना ही चाहो तो रेटिंग प्लेस बोलिंग के साथ आपको पॉइंट दे सकते हैं ठीक है तो यह कुछ हुए से गिनेच उने ही चोईस हैं इस में और केप्टन वाइस केप्टन के भी जो फाइनल चोईसेज हैं वह मैं आपको टेलिग्राम पर शेयर कर दूँगा इस वीडियो को लिए सिर